अहिंसा एवं करुणा के अवतार श्रमण भगवान महावीर के पावन पुनीत चरणों में सादर कोटि कोटि वंदन अभिनंदन। आप लोग श्रवण कर रहे हैं कि आचार्यों की महान परंपरा में महान आचार्य हेमचंद्र सूरी हुए हैं, जिन्होंने गृहस्थ में रहने वाले गृहस्थी लोगों के लिए 35 प्रकार के मार्गानुसारी बोल बतलाए हैं। उन 35 छोटे-छोटे सूत्रों के माध्यम से व्यक्ति के जीवन के सुंदर आचार और विचार को प्रेरित प्रभावित करने की क्षमता है और ये छोटे-छोटे सूत्र व्यक्ति के जीवन को अनुशासित व्यवस्थित बनाने में बड़े सहयोगी हैं। अभी आप उन सूत्रों के बारे में नहीं सुन रहे, केवल मात्र भूमिका के बारे में सुन रहे हैं। और कल आपके समक्ष चर्चा चल रही थी व्यवहार धर्म के अंतर्गत चार प्रकार की भावनाओं के विषय में: मैत्री भावना, प्रमोद भावना, करुणा भावना और मध्यस्थ भावना। चार भावनाओं में से दो भावनाओं के विषय में आप सुन चुके हैं, मैत्री भावना और प्रमोद भावना क्या है। तीसरी भावना कही गई है करुणा भावना। करुणा कहो, अहिंसा कहो, दया कहो, एक ही बात है। जीवन के अंदर जहां जहां पर अहिंसा का तत्व विद्यमान है, वहां दया, करुणा, अनुकंपा वगैरह जो गुण है ये स्वतः व्यक्ति के जीवन में उतर आते हैं। और जीवन के अंदर अहिंसा कहें, दया कहें, करुणा कहें, एक ही बात है। तो हम अपने जीवन के अंदर अहिंसा, दया, करुणा को प्रधानता दे करके चलें और ये भावना मानव समाज, मानव सृष्टि में एक सुंदर शांति की स्थापना करने में मूलभूत भूमिका अदा करती है। तो हम अपने जीवन के अंदर इन गुणों का विकास करें। आप और हम सभी मानव समाज के बीच में रहते हैं, लेकिन मानव समाज पूरी दुनिया की एक सी है ऐसा नहीं है। कहीं के मानव समाज में प्रेम, मैत्री, स्नेह, आपसी बंधुत्व का भाव बड़े व्यापक स्तर पर देखने में आता है और बहुत सारे स्थानों पर ये बंधुत्व भाव नहीं होता, प्रेम भाव नहीं होता, अहिंसा का भाव नहीं होता, दया करुणा का भाव नहीं होता। वहाँ हिंसा है, मारकाट है, क्रूरता है, असुरक्षा है, एक दूसरे को दुश्मन मान रहे हैं, हथियारों का भरपूर प्रयोग कर रहे हैं, जो कि उचित नहीं है। अहिंसा के क्षेत्र में कहा है आत्मन है प्रतिकूलानी परेशान ने समाचरित, अर्थात ये कहा है कि हम कोई भी ऐसा कार्य ना करें जिससे सामने वाला व्यक्ति पीड़ित होता हो। हमारे को दुख और पीड़ा हमें स्वयं को अच्छी नहीं लगती, तो हमें चिंतन करना चाहिए कि मुझे दुख पीड़ा स्वयं को अच्छी नहीं लगती तो किसी दूसरे प्राणी को भी अच्छी नहीं लगेगी। हमारे पाँव में कांटा लगता है, हमें वेदना होती है, तो ऐसे औरों के शरीर में भी वेदना होती है।
अग्नि के स्पर्श से हमारा शरीर जलता है, हमें जलन होती है, वेदना होती है, ऐसे औरों के शरीर में भी अपार वेदना होती है। हम अपनी वेदना को दूसरे की समझें, दूसरे की वेदना को अपनी समझें, अपने सुख को अपना सुख मानते हैं, ऐसे दूसरों को सुखी बनाने का प्रयत्न हमारे को करना चाहिए। तो हम अपने जीवन के अंदर अहिंसा, दया, करुणा, प्रेम, मैत्री के महान गुणों को विकसित करने की दिशा में हमारे को प्रयत्न जरूर करना चाहिए। हमारे साधु समाज का रात दिन एक ही प्रयत्न रहता है, प्रवचनों के द्वारा, लेखन के द्वारा, प्रेरणाओं के द्वारा, कि लोगों के जीवन में अधिक से अधिक अहिंसा का विकास हो, मैत्री का विकास हो, प्रेम का विकास हो, स्नेह का विकास हो, अनुकंपा का गुण पैदा हो। ऐसी कोशिश हमारे साधु समाज की रहती है। और कुछ साधु साध्वियां तो ऐसे हो गए हैं जिन्होंने अहिंसा, दया, करुणा के गुणों के विकास के लिए भरपूर प्रयत्न करे, एक्स्ट्रा प्रयत्न करे, अलग से बहुत कोशिश करी उन्होंने अपने जीवन में। उनमें से हमारे एक बड़े ही बड़े प्रसिद्ध संत हुए हैं मुनि सुशील कुमार जी महाराज, जिन्होंने श्रमण संघ में दीक्षा ली। सन छिहत्तर सतहत्तर के आसपास श्रमण संघ को छोड़ के अमेरिका वगैरह बाहर देशों में धर्म प्रचार के लिए चले गए। वो विदेश चले गए, एक अलग पक्ष है, लेकिन उससे पहले जब वो भारत में थे उस समय की मैं आपको बात बतलाता हूं कि मुनि सुशील कुमार जी महाराज ने अहिंसा, दया, करुणा के महान गुणों के विकास करने के लिए भरपूर प्रयत्न करे। सार्वजनिक प्रवचन देते थे, जैनेतर समाजों के बीच में जाकर के बोलते थे, इन्हीं सारे गुणों के बारे में प्रकाश डालते थे। अहिंसा के लिए सरकार से तरह तरह की मांगे करना, डिमांड करना, लोगों को समझाना, अनेक तरह के प्रयत्न उनके द्वारा चलते रहते थे। मुनि सुशील कुमार जी महाराज ने सन सड़सठ अड़सठ के आसपास गौ हत्या के खिलाफ एक बड़ा आंदोलन खड़ा करा, जिसमें अनेक धर्म परंपराओं मत संप्रदायों के प्रतिनिधियों को उसमें शामिल किया और भारत सरकार के सामने डिमांड रखी कि गौ हत्या के ऊपर पूर्ण प्रतिबंध पूरे देश में लगाया जाए। जब ये प्रस्ताव केंद्र सरकार के पास गया, तब की केंद्र सरकार और आज की केंद्र सरकार के बहाने कह लो या मजबूरियां कह लो, वो सेम है। तब भी ऐसी थी और आज भी ऐसी हैं। आज तो उसको एक राजनीतिक रंग दे दिया गया है।
तो तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के सा, सामने गौ हत्या पर पूर्ण प्रतिबंध लगाने के लिए बात रखी गई। कदाचित इंदिरा गांधी तैयार भी हो जाती, लेकिन हमारे देश के बहुत सारे प्रांतों के member of parliament, north east के, साउथ के, बहुत सारे ऐसे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट थे जिन्होंने कहा कि देखो साहब, हमारे प्रांत में तो गौ की हत्या की जाती है, गोमांस खाया जाता है, हम तो इसमें एग्री हैं नहीं। कुल मिलाकर के विवाद बना रहा और वह नियम नहीं बना। ऐसा कहते हैं संसद भवन का घेराव करने के लिए, डिमांड रखने के लिए, आंदोलन को तेज करके संसद का घेराव करने के लिए सुशील मुनि जी महाराज और अनेक अनेक परंपराओं के साधु संत सन्यासियों के विशाल नेतृत्व के अंदर संसद का घेराव करने के लिए गए। संसद का सत्र चल रहा था, पुलिस फोर्स लगा रखी थी। जब कुछ ज्यादा ही आंदोलनकारी उग्र हो गए, जिसमें कुछ संत सन्यासी भी थे, तो परिणाम क्या निकला? पुलिस ने लाठीचार्ज, आंसू गैस का प्रयोग और साथ ही साथ कुछ गोलीबारी भी हुई। कुछ लोग घायल हुए, कुछ मारे गए। लेकिन ये सब प्रयत्न क्या थे? ये प्रयत्न थे गौ हत्या बंद करवाने के लिए। गौ हत्या तब भी बंद नहीं हुई और आज भी पूरी तरह से बंद नहीं है। एक नया काम और चा, चालू हो गया कि गायों को कोई गाड़ी में लेकर के इधर से उधर जा रहा है, चाहे वो कसाई ही क्यों ना हो, मारने वाले क्यों ना हो, अब लोग उनको पकड़ पकड़ के मारने लग गए। इस प्रकार से एक सामूहिक हिंसा का काम और प्रारंभ हो गया। तो कहने का मतलब यह है कि हमारे मुनि सुशील कुमार जी महाराज ने बहुत प्रयत्न करे अहिंसा, दया, करुणा के बहुत सारे काम करने के लिए। सुशील मुनि जी महाराज से प्रभावित होकर के बहुत सारे अजैन बंधु वो भी अहिंसा के क्षेत्र में काम करने लगे, मेहनत करने लगे, वातावरण बनाने लगे। देखिए, व्यक्ति व्यक्ति को सुधारने का काम तो सतत चलना ही चाहिए और सामूहिक रूप से कोई काम हो जाए तो बहुत अच्छी बात है, वो प्रयत्न जरूर करना चाहिए। सुशील मुनि जी महाराज की तरह ही एक हमारे श्रमण संघ की बड़ी महान साध्वी हुई हैं, जिनका भी कुछ ही साल पहले स्वर्गवास हुआ है, महासाध्वी यश कंवर जी महाराज, जो कि राजस्थान के भीलवाड़ा और आसपास के कुछ जिलों में जिनका बड़ा प्रभाव रहा है और जिनका मान सम्मान ऐसा रहा जैसे किसी खास प्रांत के कोई आचार्य हों, इतना उनका महान व्यक्तित्व था। साध्वी जी प्रभावशाली थी, मानने वाले लोग बहुत थे। महासाध्वी यश कंवर जी महाराज ने अपने प्रतिदिन के प्रवचनों में जहाँ अहिंसा, दया, करुणा की बात करती थी, वहीं उन्होंने एक काम और किया।
वहीं आसपास में कुछ जंगल का एरिया, पहाड़ी एरिया लगता है, वहां पर एक माता का मंदिर है जिसका नाम है जोगणिया माता। तो जोगणिया माता के मंदिर में प्रतिवर्ष पशु बलि चढ़ाई जाती थी, पशुओं का वध होता था, खून बहाया जाता था। कुछ खास परंपरा के लोग ऐसे काम को बड़े बढ़ चढ़ करके किया करते थे। महासाध्वी यश कंवर जी महाराज ने उस देवी के मंदिर में उस बलि प्रथा को बंद करवाने के लिए लोगों में जन चेतना जगाई। मंदिर के ट्रस्ट वालों से बात करी, उनको प्रेरित करा कि आप बलि प्रथा बंद कर दो। लेकिन वहां अथवा किंतु परंतु की बातें चलती रही कि हम तो बंद नहीं कर सकते, हमारी मान्यता है, देवी नाराज हो जाएगी, ऐसा हो जाएगा, वैसा हो जाएगा, बहुत कुछ हुआ। जब ये बातें धीरे धीरे और बढ़ने लगी तो कुछ ऐसे अराजक तत्व थे आसपास के क्षेत्रों में, उन्हें महासती यश कंवर जी महाराज को यहाँ तक कह दिया कि आप या तो इस आंदोलन को बंद कर दें, नहीं तो आपकी जान पर भी आफत आ जाएगी, यानी हम आपको मार देंगे। लेकिन महासती यश कंवर जी महाराज जो राजपूत परिवार की थी, घबराई नहीं, बड़ी दृढ़ता के साथ और ज्यादा गांव-गांव में जन चेतना जगाई, लोगों को ज्ञान दिया, विवेक दिया, समझाया, अहिंसा, दया, करुणा की बातें बतलाई और अनेक तरह के धार्मिक तर्क दिए गए। तो अंततः वातावरण ऐसा बन गया, जन दबाव ऐसा बन गया कि जोगणिया माता के परिसर में हजारों पशुओं की बलि जो प्रतिवर्ष दी जाती थी वो रुक गई। रुक गई तो एक शानदार वातावरण बन गया। और ऐसा कहा जाता है कि वहां पर मंदिर के आसपास के क्षेत्र में महासती जी महाराज की प्रेरणा से एक बड़ा हॉस्पिटल बनाया गया, जिसमें गांव देहात के लोगों का इलाज होता है, लोगों को राहत मिलती है। तो ऐसे ऐसे साधु साध्वी हमारे समाज में हुए हैं जिन्होंने इस प्रकार के काम करके दिखाए हैं। ऐसे एक संत हुए हैं समीर मुनि जी महाराज। समीर मुनि जी महाराज जिन्होंने खास तौर पर खटीक समाज के उद्धार का काम किया। समीर मुनि जी महाराज एक अच्छे ज्ञानी, विद्वान, पढ़े लिखे, सुलझे हुए संत थे और मानव समाज के अंदर अहिंसा, दया, करुणा के महान गुणों का विकास करने का उनका प्रयत्न था। और उनका विचरण ज्यादातर राजस्थान के अंदर उदयपुर, चित्तौड़गढ़, भीलवाड़ा, इधर मंदसौर, रतलाम तक उनका विचरण क्षेत्र था और सैकड़ों गांवों के अंदर उन्होंने खटीक लोगों के बीच में काम किया।
खटीक लोग उस वर्ग के लोगों को कहते हैं जिनका काम होता है मरे हुए पशु का चमड़ा उतारना, साफ करना, मार्केट में बेचना, ये उनका धंधा होता है। महाराज ने उनको समझाया, प्रेरणा दी और बड़ी अच्छी तादाद में आठ दस हजार लोगों को उन्होंने प्रेरणा दे करके अहिंसा के गुण उनके जीवन में आरोपित किए, उनके जीवन के अंदर ऐसे गुणों का विकास करवाया, लोगों को सामायिक संवर की प्रेरणा दी, नमोकार मंत्र की जाप सिखाई और बहुत तरह के जैन धर्म के गुणों को बतलाया और उन खटीक लोगों को उन्होंने परिवर्तित करके एक नया नाम, एक नया गोत्र दिया, वीरवाल। वीरवाल जैसे ओसवाल, पोरवाल, पल्लीवाल वगैरह वगैरह होते हैं, ऐसी वीरवाल नाम का एक उनको नाम दिया गया कि आज के बाद आप सभी वीरवाल कहलाओगे, पूर्णतः अहिंसा का पालन करोगे, जीवन में दया करुणा को तुम्हें अपने जीवन में अपना करके चलना है। तो समीर मुनि जी महाराज की प्रेरणा से लगभग आठ से दस हजार लोग जो हैं अहिंसा की ओर उन्मुख हुए और महाराज ने अनेक लोगों को प्रेरणा देकर के उनके काम धंधों में परिवर्तन करवाने के लिए आर्थिक मदद करवाई। किसी ने कपड़े की दुकान खोली, किसी ने बर्तन की दुकान खोली, किसी ने परचून की दुकान खोली, किसी ने कुछ और खोला। इस प्रकार लोगों के अंदर एक चेंज आया। मैंने उदयपुर में चातुर्मास किया, आसपास के क्षेत्र में थोड़ा बहुत विचरण किया है, तो वह मैं देखता हूं कि आज भी वीरवाल लोग उन महाराज श्री जी की प्रेरणा के प्रभाव से आज भी अहिंसा धर्म का पालन करते हैं, जैन मत के अनुयायी हैं, प्रतिदिन सामायिक करते हैं, समय समय पर पोषित करते हैं, दो चार पांच दीक्षाएं उस वर्ग से हुई भी हैं। तो कहने का मतलब ये है कि लोगों में परिवर्तन लाने के लिए बड़ा भारी पुरुषार्थ करना होता है। अहिंसा के सूत्रों का विकास करने के लिए बहुत कुछ प्रयत्न किए जाते हैं। आज भी हमारे श्रमण संघ के एक संत हैं, राठ संत कमल मुनि जी महाराज कमले, जो कि श्रमण संघ में मंत्री पद पर हैं। उनका अहिंसा के प्रति, दया और करुणा के प्रति काफी रुझान है। इस लाइन का अच्छी स्टडी है, पकड़ है, समझ है और अपने लेवल पर वो लगातार प्रयत्नशील रहते हैं, कोशिश करते हैं, लोगों को जोड़ते हैं, लगातार सुबह से शाम तक इन्हीं कामों में रहते हैं। जहां कहीं भनक लग जाए कि वहां गलत काम हो रहा है, विरोध करने भी जाते हैं, लिखा पढ़ी भी करते हैं, प्रेशर भी डालते डलवाते हैं। तो कहने का मतलब काफी कुछ काम करने की कोशिश इनकी भी बनी रहती है। और यूं देखो तो कम ज्यादा मात्रा में हर संत साध्वी की भावना यही रहती हैं कि हिंसा घटे, अहिंसा बढ़े, लोगों के अंदर करुणा के संस्कार पैदा हों, लोग इतने संवेदनशील बने कि वह अन्य प्राणियों को मारते हुए दस बार सोचें कि हमें ऐसा काम नहीं करना। कुछ अरब देशों में विचित्र प्रकार की हरकतें देखी जाती हैं और मैं उन देशों के बारे में क्या कहूं, वहां कोई अहिंसा की बात करने वाला, उनको सुनाने वाला है ही नहीं। जैन साधु वहां जाते नहीं, अहिंसा के प्रचारक वहां जाते नहीं, और जिस मत परंपरा को वो लोग मानने वाले हैं वह अहिंसा उनके शब्दकोश में शायद है ही नहीं, दया करुणा है ही नहीं। केवल अपनी जान के अलावा उन्हें दूसरों की जानों की कोई कीमत का पता ही नहीं है। मैंने एक दृश्य देखा कि वहां एक अजीब प्रकार का कंपटीशन, एक भोले भाले हिरन को पकड़ के लाते हैं और हिरन के पीछे पहले हिरन को छोड़ते हैं। हिरन जब 200-300 मीटर निकल जाता है, फिर उसके बाद 10 कुत्ते उस हिरन के पीछे छोड़ते हैं। आप कल्पना करो कि आपकी भावना क्या है कि 10 कुत्ते हिरन को पकड़ेंगे, फफेड़ेंगे और चिथड़े चिथड़े कर देंगे और उसको देख करके उनको बड़ा आनंद आएगा। क्या विचित्र बात है, कैसी क्रूरता है। अरे भाई ठीक है, जंगल में जंगली जानवर नेचुरल रूप से क्या करते हैं क्या नहीं करते हैं, वो उनकी वो अपने हिसाब से अपना बैलेंस करते हैं, लेकिन तुम मनुष्य होकर के क्या कर रहे हो, क्या दिखाना चाहते हो? क्या तुम्हारे आनंद का यही एक हेतु है? अब उस हिरन और कुत्तों के पीछे बाजू से उनकी गाड़ियां चलती रहती हैं, वीडियोग्राफी होती रहती है, फोटोग्राफी होती रहती है। जिस पॉइंट पे हिरन को पकड़ लेते हैं और रुक जाते हैं और उस के चिथड़े चिथड़े उड़ते हुए देखते हैं। क्या है ये? तो जहां जिस समाज में अहिंसा दया करुणा के सूत्र नहीं है, वहां बाद में मानव मानव लड़ता हूं। इन देशों के अंदर अनेक वर्षों से यही हो रहा है और खास तौर पर मुस्लिम कंट्रीज के अंदर हो रहा है कि वहां एक दूसरे को मार रहे हैं। सिया सुन्नी को मारा, सुन्नी सिया को मार रहा है। क्या है? अभी पाकिस्तान में मैं पढ़ रहा था, 80% सुन्नी है और 20% सिया जो है 80% है और सुन्नी 20% है। तो कहने का मतलब ये है 80% 20% वाले खत्म करने में तुले हुए हैं। वहां के देश के राजनेता लोग बड़ा इंटरेस्ट ले रहे हैं कि इनको खत्म करो, एक रंग में रंग जाओ, कब तक कैसे चलेगा।
अपने पीर पैगंबरों के उपदेशों के बारे में सोचना चाहिए कि उन्होंने क्या उपदेश दिया था, कहाँ जा रहे हो। तो इस प्रकार हिंसा, क्रूरता ये अच्छी बात नहीं है। आज लोकतंत्र है पूरी दुनिया में अधिकांशतया, तो लोकतंत्र आपको, हमें सभी को ये सिखाता है, कहीं कोई विवाद है भी तो उसे संवाद के द्वारा ठीक करें, संवाद के द्वारा समाधान निकलता है। आज पूरी दुनिया में हथियारों की अंधी दौड़ मची हुई है, मरने मारने के साधन ढूंढे जा रहे हैं जो किसी भी दृष्टि से सही नहीं कहे जा सकते हैं। आवश्यकता है कि सब अमन, चैन, शांति, अहिंसा, दया, करुणा के सूत्रों को अपने जीवन के अंदर स्थान दें। चौथी भावना कही गई है मध्यस्थ भावना। मध्यस्थ भावना का दूसरा नाम है उपेक्षा भावना। मध्यस्थ भावना का मतलब है मिड में, बीच में, मध्य में होकर के चलना, ये मध्यस्थ भावना है। चलने का अभिप्राय ये है दो किनारों, दो सिरों के बीच में संतुलन बना करके चलना। जीवन में कई बार बड़ी विचित्र स्थितियां होती हैं और हर व्यक्ति के साथ हैं। कभी जीवन में सुख आता है, कभी दुख आता है, कभी लाभ आता है, कभी हानि आती है, कभी मान आता है, कभी अपमान आता है, कभी विकास होता है, कभी ह्रास होता है। ऐसे हालातों में अपने आप को सम रखना, मध्य में रखना, तटस्थ रखना ये आवश्यक है। ये कला, ये सूत्र, ये समझ जीवन में हर किसी के जीवन में विकसित होना चाहिए। और यदि ऐसा आप नहीं कर पाते हैं तो आप जीवन में अशांत रहते हैं, दुखी रहते हैं, पक्ष विपक्ष में रहते हैं। और जहां पक्ष विपक्ष है तो वहां स्वाभाविक बात है राग और द्वेष होगा, और राग और द्वेष होगा तो जीवन में अशांति रहेगी। आवश्यकता है कि हम जीवन में मध्यस्थ बनना सीखें, तटस्थ बनना सीखें, हम उपेक्षा करना सीखें, हम किसी चीज में उलझे नहीं। उलझ जाते हैं तो हम दुखी होते हैं। आज हमारे देश के मीडिया पर ये आरोप आम लगता है कि मीडिया तटस्थ नहीं रहा, मध्यस्थ नहीं रहा। मीडिया का काम तो ये होता था कि भाई आप ए बी सी डी जो भी हैं उनके गुण दोषों को, माइनस प्लस को जनता के सामने केवल रख दो, आप जज मत बनो, केवल हालात के बारे में जनता को बताओ।
ऐसा हुआ, इसने मारा, उनको मारा, इतनों को मारा, ये हुआ और वो हुआ, इतना विश्लेषण करना केवल मात्र मीडिया का काम था। लेकिन मीडिया तो आज इसे मीडिया ट्रायल कहने लग गए लोग बाग कि कोर्ट का फैसला क्या आएगा उससे पहले ही पक्ष विपक्ष बना करके सजा भी दे देते हैं, फैसले भी सुना देते हैं, खुद ही न्यायाधीश बन जाते हैं। आप कहाँ से तटस्थ रह गए, न्यूट्रल कहाँ से रह गए? और न्यूट्रल नहीं हो तो आपकी वैल्यू क्या रहेगी? आप पैसे के टुकड़ों पर बिकोगे। एक जमाना था कि नेता मीडिया के घरानों से डरते थे और उनसे बचने की कोशिश करते थे, लेकिन आज सीधा सीधा है, मीडिया बिकता है, पैसा चाहिए, आप पैसे से खरीदो और अपने पक्ष में प्रचार करवाओ। रात दिन मीडिया आपके गुणगान गाएगा, कसीदे काढ़ेगा, आपके दोषों में भी उसको गुण दिखाई देंगे, माइनस में भी प्लस दिखाई देगा। ये सब क्या है? तो जहां व्यक्ति, समुदाय, संस्थाएं तटस्थ नहीं रहती, मध्य नहीं रहती, राग द्वेष में मेरे तेरे में पक्ष विपक्ष में फंस जाती हैं, वहां बहुत कुछ गड़बड़ हो जाता है। आवश्यकता है कि मध्यस्थ भावना को हम सही अर्थों में समझ करके चलें। जब हम मध्यस्थ भावना को नहीं समझते तो स्वाभाविक बात है राग द्वेष बढ़ेगा, राग द्वेष बढ़ेगा तो शांति भंग होगी, अशांति बढ़ेगी, क्लेश बढ़ेगा, विवाद बढ़ेगा। तो ऐसा हमारे को नहीं करना। तो यहाँ आचार्य हेमचंद्र सूरी गृहस्थ में निवास करने वाले गृहस्थी व्यक्ति के जीवन के बारे में चर्चा कर रहे हैं और वह कह रहे हैं कि तुम अपने जीवन को अच्छा बनाओ, इन अच्छी अच्छी भावनाओं को जीवन में स्थान दो, अपने जीवन को आदर्श जीवन बनाने का प्रयत्न करो। चार प्रकार की भावनाओं को अपने जीवन में स्थान दो, दान, शील, तप और भावना, त्याग वगैरह, इन चीजों को अपने जीवन में स्थान देने का प्रयत्न करो। और यदि तुम्हारा जीवन आदर्श नहीं है तो स्वयं स्वयं के ऊपर बोझ बन जाओगे, अशांति को आमंत्रित करोगे और दुखी होगे। एक घटना प्राप्त होती है, हमारे भारत के राजाओं में एक राजा जिसका नाम हुआ है राजा भोज। राजा भोज का बड़ा नाम रहा है, बड़े ज्ञानी विद्वान समझदार राजा थे। तो राजा भोज एक बार संध्या काल में थोड़ा सा घूमने के लिए, विचरण करने के लिए निकले, भ्रमण के निकले के लिए निकले, थोड़ा सा नगर के बाहर पहुंच गए और जहां से जंगल की शुरुआत हो जाती है। तो राजा भोज ने क्या देखा, जंगल में से एक लकड़हारा लकड़ियां काट करके लकड़ी के बोझ को लेकर के आ रहा है। थका हारा है, लकड़ियों का बोझा उसके सिर के ऊपर है।
तो राजा भोज भी अपने वेश परिवर्तन करके निकला था, राजा की ड्रेस तो पहन नहीं रखी थी। देखने वाले को क्या मालूम कि राजा है कोई आम आदमी है। तो राजा भोज जो है उस आदमी को, लकड़हारे को देखते हैं और देखने के बाद कहते हैं, भाई तुम कौन हो? लकड़हारे से राजा भोज ने कहा, भाई तुम कौन हो? तो लकड़हारा एकदम तपाक से उत्तर देता, कहता है मैं राजा भोज हूं, मैं राजा भोज हूं। और स्वयं राजा भोज से लकड़हारा कह रहा है कि मैं राजा भोज हूं। मनी मन राजा भोज को आश्चर्य भी हुआ, मुस्कुराहट भी आई, लेकिन अपने आप को उसने रोक लिया। तो राजा भोज ने लकड़हारे से कहा कि भाई तुम राजा भोज हो, बड़ी अच्छी बात है, तुम राजा भोज हो तो मुझे यह बतलाओ तुम्हारी कमाई प्रतिदिन की कितनी है, रोजाना की कमाई तुम्हारी कितनी हो जाती है? तो उसने कहा कि मेरी कमाई रोजाना की छह टका, छह टके कमाता हूं। अब छह टके की कमाई भी कोई विशेष कमाई तो है नहीं, बट ठीक है, गुजारा उस जमाने में चल जाता छह छह टके में। उन्होंने कहा मेरी कमाई छह टका है। इस बात को सुन के कहा, अच्छा तुम ये बतलाओ कि छह टके तुम्हारी प्रतिदिन की कमाई है, तो तुम अपने खर्च का मेरे को हिसाब समझाओ कि इन छह टके को तुम अपने घर गृहस्थी में, दैनिक जीवन में कैसे खर्च करते हो। तो लकड़हारा बड़े रोब के साथ राजा भोज की भांति अपने आप को राजा मान करके अभिव्यक्ति देते हुए कहने लगा, बात सुनो जी, छह टके में एक टका मैं अपने बोहरे को देता हूं, बोहरा, एक टका मैं अपनी आसामी को देता हूं और एक टका मैं अपने मंत्री को देता हूं और चौथा टका मैं अपने खजाने में रखता हूं, खजाने में जमा करता हूं और एक टका मैं अपने काम धंधे में लगाता हूं और एक टका मैं अपने अतिथि सत्कार पर खर्च करता हूं। ये मेरे छह टके का हिसाब है। बोले बात तो सही है, तुम्हारा जो ये पैसे खर्च करने का मैनेजमेंट है बिल्कुल सही है, लेकिन मुझे ये बात समझ में नहीं आ रही, तुम बोहरा किसको कह रहे हो, आसामी किसको कह रहे हो, मंत्री किसको मान रहे हो, आदि आदि, इसका भाव स्पष्ट कर दो। तो स्पष्ट करते हुए कहने लगा लकड़हारा, सुनो, बोहरा मैं मानता हूं अपनी मां को, जिस मां ने जन्म दिया, पाला पोसा, सर्दी गर्मी से बचाया, खिलाया पिलाया, पढ़ाया लिखाया और मेरे से आशा पाली। आशा ये पाली कि बुढ़ापे में मेरा बेटा मेरी सेवा करेगा, तो मैं अपनी माँ के ऊपर एक टका रोजाना खर्च करता हूँ, यानी माँ की सेवा का ध्यान रखता हूँ। ये मेरे पहले टके का हिसाब है। बोले ठीक है। तुमने कहा आसामी, आसामी किसको मान रहे हो? वो कहने लगे आसामी मेरे पुत्र पुत्रियां, बेटा बेटियां, आज वो छोटे हैं, मैं इनको पढ़ाऊंगा, खिलाऊंगा, पालूंगा, पोसूंगा, संस्कारित करूंगा, भविष्य में मेरा नाम करेंगे, मुझे सुरक्षा देंगे, बुढ़ापे में मेरा सहारा बनेंगे, तो ये मेरी आसामी है। और जो भविष्य का मेरा इन्वेस्टमेंट है, मैं इनमें अपना पैसा खर्च करता हूँ, ये दूसरे टके का हिसाब है। बोले अच्छा, तुमने अपना मंत्री किसको माना है? बोले बात सुनो जी, मंत्री जो है वो है मेरी पत्नी, मेरी धर्म पत्नी मेरी पत्नी है, जो मेरे सुख दुख की सहायक है और मुझे सही गलत के बारे में बतलाती है। मैं कोई गलत काम करता हूं तो मुझे टोक देती है और गलत काम से मुझे रोकती है। और जब मैं संकट में होता हूं, उदास और निराश होता हूं, तो मुझे धैर्य देते, कहते घबराते क्यों हो, सब अच्छा हो जाएगा, टेंशन मत पालो। और वो मेरे लिए सर्वस्व समर्पण करने के लिए तैयार है। हर पल की मेरी साथी मुझे सलाह देती है, तो वो मेरी पत्नी ही मेरी मंत्री है और एक टका मैं अपनी पत्नी यानी मंत्री पर खर्च करता हूँ। बोले तुमने खजाने की बात करी, तो न खजाना ये है कि मैं संकट काल के लिए, इमरजेंसी पीरियड के लिए भविष्य निधि के रूप में अपने पैसे को इकट्ठा करके रखता हूँ। कभी कोई घर में अचानक विपत्ति आ जाए, वो जमा पूंजी में से खर्च कर लूं। अभी कोरोना काल को लगभग छह महीने से अधिक हो गया है। मीडियम वर्ग, जो मध्यम वर्ग के लोग हैं, उनका संतुलन काफी गड़बड़ा गया है। जिनकी कमाइयां रुक गई वो ज्यादा परेशानी में आए। प्रारंभ के दो तीन महीने किसी तरह निकाल लिए। कईयों ने अपनी एफडियां तुड़वाई हैं, कईयों ने कर्ज और सहायता लेकर के गुजारा किया है। और जिन लोगों के पास जमा पूंजी बैंक में थी या पीएफ के रूप में थी, तो उन लोगों ने जमा पूंजी निकाल करके संकट काल में खानी प्रारंभ कर दी। कईयों ने खा ली, कई खा रहे हैं।
ये संकट काल के समय जमा पूंजी काम आती है। तो उसने कहा एक टका मैं अपने भविष्य के लिए जमा करके रखता हूँ और एक टका मैं अपने व्यापार काम धंधे की बढ़ोतरी के लिए लगाता हूँ और एक टका मैं अपने अतिथि सत्कार पर लगाता हूँ कि जो मेरे घर में मेहमान आते हैं उनके खिलाने पिलाने पर एक टका खर्च कर देता हूँ। उसने छह टके का हिसाब दिया। इस हिसाब को सुनकर के जो सामने राजा भोज है सोच में पड़ गया, कमाल है, मैं एक्चुअल राजा होते हुए भी वित्त का पैसे का इतना मैं संतुलन हिसाब नहीं रख पाता और एक सामान्य लकड़हारा अपने आप को राजा भोज मान करके छह टके का कितना सुंदर व्यवस्था इसने बना रखी है, कितना अच्छा हिसाब है, कमाल है। हर व्यक्ति को ऐसी कुछ घटनाओं से अपने आप की समीक्षा करनी चाहिए कि हम कहाँ हैं, हम किस स्थिति में हैं, हम अपने आप को कैसे किस रास्ते लेकर के चल सकते हैं। इन चीज़ों के बारे में विचार चिंतन करना चाहिए। ऐसा ही एक उदाहरण बौद्ध ग्रंथों में मिलता है कि महात्मा बुद्ध राजगृह में पधारे हुए हैं और वहाँ वैश्यपुत्र नाम का एक श्रृगाल युवक नौजवान निवास करता है जो महात्मा बुद्ध को मानने वाला है। तो एक बार का प्रसंग है कि उससे किसी ने पूछा कि भाई तुम क्या पूजा पाठ करते हो? तो उसने कहा मैं छह दिशाओं का पूजन करता हूं, मैं छह दिशाओं का पूजन करता हूं। बोले भाई छह दिशा का पूजन आप कैसे करते हो, समझ में नहीं आया। आपकी दिशाएं कौन सी हैं, आप पूजन कैसे करते हैं, इन छह दिशाओं का वास्तविक अर्थ तो बतलाओ। उसने कहा मैं पूरब, दक्षिण, पश्चिम, उत्तर, अधो यानी निचली और ऊर्ध्व यानी ऊपरी दिशा, इन छह दिशाओं का मैं पूजन करता हूं। बोले ठीक है, ये छह दिशा कैसे कैसे? उसने कहा देखो, पूर्व दिशा का मतलब है माता पिता। मैं अपने माता पिता का आदर मान सत्कार सम्मान विनय भक्ति सेवा करता हूं, ये मेरा पूरब दिशा का पूजन हो गया। फिर कहा दक्षिण दिशा के पूजन का मतलब क्या है? उसने कहा कि जो मेरे आचार्य हैं, जो मुझे ज्ञान देते हैं, धर्म की शिक्षा देते हैं, मेरे जीवन में ज्ञान का प्रकाश करते हैं, ऐसे आचार्यों की सेवा भक्ति विनय जो मैं करता हूं, ये मेरी दक्षिण दिशा की पूजा है। फिर कहा पश्चिम दिशा की पूजा, उसने कहा स्त्री और पुत्र, स्त्री जो सारे घर को संभालती है, पुत्र जो भविष्य का आधार है, इनकी सुख सुविधा का मैं ध्यान रखता हूं। कपड़ा है, खाना पीना है, अन्य सुविधाएं हैं, इनका मैं ध्यान रखता हूं। ये मेरी पश्चिम दिशा की पूजा हुई। फिर का उत्तर दिशा, कहा कि उत्तर दिशा में दो व्यक्तियों की पूजा करता हूं, मित्र और आमात्य। आमात्य कहते हैं मंत्री को, सलाहकार को, जो मार्गदर्शन दे। तो मित्र और आमात्य, इनकी सेवा भक्ति, इनकी व्यवस्था, इस पर मैं खर्च करता हूं और सुविधा देता हूं। ये मेरी उत्तर दिशा की पूजा है। फिर कहा अधो दिशा, अधो यानी निचली दिशा। अधो दिशा में कहता है कि दास, नौकर, चाकर, सेवक, कर्मचारी, इन सब का मैं ध्यान रखता हूं। समय पर तनख्वाह देता हूं, विशेष परिस्थिति में पैसे बढ़ा भी देता हूं, विशेष दिक्कत उनको आ रही है तो उनकी सहायता भी अलग से कर देता हूं। क्यों? क्योंकि मेरे सारे काम संभालते हैं। तो ये मेरी अधो दिशा की पूजा हुई। का ऊर्ध्व दिशा की पूजा आप किसको कह रहे हो? बोले ऊर्ध्व दिशा की पूजा है श्रमण और ब्राह्मण की पूजा। श्रमण यानी साधु, संत, सन्यासी और ब्राह्मण, इनका मैं आदर करता हूं, सत्कार करता हूं, सम्मान करता हूं, समय समय पर आहार देता हूं, कपड़ा देता हूं, सुविधाएं देता हूं, साधन देता हूं। ये मेरी ऊपरी दिशा, ऊर्ध्व दिशा की पूजा हुई। ये छह दिशा की पूजाएं हमें क्या संकेत कर रही हैं कि हम निश्चय में आत्मा मोक्ष की बात तो बाद में करें, जहां जी रहे हैं, रह रहे हैं, वहां आसपास के वातावरण को हम अच्छा बनाएं। जब आसपास का वातावरण हमारे अनुकूल रहता है, प्रेमपूर्ण रहता है, स्नेहपूर्ण रहता है, तो हमारा मन सुकून से भरा रहता है। और मन सुकून से भरा रहता है तो फिर धर्म अध्यात्म के मार्ग पर कदम बढ़ाना आसान हो जाता है, सुकून भरा हो जाता है। तो हमें अपनी भूमिका के रूप में इन सारी बातों को स्वीकार करना चाहिए।